नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे peroneal nerve palsy का, जो कभी-कभी रेयरली नी रिप्लेसमेंट के बाद देखा जाता है। ये रेयर है बट पोटेंशियली डेवास्टेटिंग कॉम्प्लिकेशन है। ये ज़्यादातर देखा जाता है नी जिसमें वारस है या वारस और फ्लेक्शन डिफॉर्मिटी मिक्स्ड है। डायग्नोसिस क्लिनिकली होता है, पोस्ट ऑप डिक्रीज sensation होता है पेरोनियल नर्व डिस्ट्रीब्यूशन में और weakness होता है या एब्सेंट मोटर मूवमेंट होता है डोर्सिफ्लेक्शन ऑफ ankle का। तो इसका ट्रीटमेंट होता है कि नी को फ्लेक्शन में रखना चाहिए इमीडिएटली पोस्ट ऑपरेटिव, ऑब्जर्व करना चाहिए और ankle foot orthosis दे सकते हैं अगर फुट ड्रॉप हो चुका है, जब तक नर्व रिकवर नहीं होता। तो ये एक न्यूरोलॉजिकल इंजरी है पेरोनियल नर्व की। इसका इंसिडेंस है 0.3 टू 2% लिटरेचर में। तो रिस्क फैक्टर जैसे बताया, प्री ऑपरेटिव वाल्गस एंड और फ्लेक्शन डिफॉर्मिटी नी का, या तो टूटने के टाइम अगर डेढ़ घंटे से ज़्यादा हो गया, पोस्ट ऑपरेटिव एपिड्यूरल एनाल्जेसिया के बाद कभी-कभी देखा जाता है, कभी रिट्रैक्टर सही जगह पे नहीं रखा हो तो भी हो सकता है। प्री ऑपरेटिव डायग्नोसिस न्यूरोपैथी का पुअर प्रोग्नोसिस करता है। 50% से ज़्यादा तो इम्प्रूव हो जाते हैं in time with no additional treatment. Anatomy देखें तो कॉमन पेरोनियल नर्व लाई करती है लैटरल हेड ऑफ गैस्ट्रोनीमियस पे at the level of joint line. Distance इसका पोस्टीरियोलैटरल कॉर्नर ऑफ टिबिया 9 मिलीमीटर से 15 मिलीमीटर होता है एट दिस लेवल। तो अगर 3 महीने तक रिकवरी नहीं आई तो ईएमजी करते हैं देखने के लिए कि नर्व इंजरी परमानेंट है या रिकवरी स्लोली शुरू हो गई है। तो जब ये डायग्नोज होता है तो ड्रेसिंग लूज करनी चाहिए, नी को फ्लेक्शन में रखना चाहिए और ऑब्जर्व करना चाहिए। अगर रिकवर हो रहा है तो ग्रेजुअली एक्सटेंशन एवरी डे थोड़ा-थोड़ा कर सकते हैं। अगर तो वाल्गस डिफॉर्मिटी ज़्यादा है तो इनिशियली पोस्ट ऑपरेटिव नी को फ्लेक्शन में ही रखना चाहिए। Ankle foot orthosis के इंडिकेशन है कंप्लीट फुट ड्रॉप, तो पेशेंट को हाई स्टेपिंग गेट हो सकता है जो अच्छा नहीं है, तो ankle foot orthosis देते हैं। और लेट नर्व डिकम्प्रेशन या मसल ट्रांसफ़र का इंडिकेशन अगर 3 से 6 महीने में रिकवरी नहीं हुई तो।
तो आज का ये छोटा एपिसोड बट इम्पोर्टेंट एपिसोड आज ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आया तो लाइक बटन दबाइए, शेयर बटन दबाइए और हमारा एपिसोड देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।